हेलो दोस्तों, इस वीडियो बताने वाला हूँ हम लोग ई मैश का यूज़ करके हम लोग ऐसा जाली कैसे बना सकते हैं ई मैश के ज़रिए। ई मैश कमांड जो हम लोग vray 6 में मिलता है उसका यूज़ करके हम लोग ऐसे जाली कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो भी एक प्लेन के अंदर। और आपको ये जानना है तो ये वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। उस तरह की जाली बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस तरह के ये मॉडल आपके पास होने चाहिए। ये मॉडल अगर आपके पास नहीं है तो ये मॉडल प्रैक्टिस के लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका लिंक, आप वहां से download करके ले सकते हो, उसके ऊपर प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, इसके लिए सबसे पहले आपके पास तो ये जो है मैं यूज़ करने वाला हूँ vray ई मैश। ई मैश जो है ये vray 6 में आता है। ठीक है, vray 6 आपके पास है तब ये यूज़ कर पाओगे, ये ऑब्जेक्ट प्रोजेक्ट फाइल को आप यूज़ कर पाओगे, इसके ऊपर आप काम कर पाओगे। सबसे पहले आपके पास vray 6 होना चाहिए vray ई मैश को यूज़ करने के लिए। ठीक है, vray ई मैश कैसे यूज़ कर सकते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपके पास ये प्लेन जो है, प्लेन को सिलेक्ट कर लिया मैंने। प्लेन के अंदर जाने के बाद प्लेन के अंदर जाने के बाद फिर आपको इसके अंदर जाना मॉडिफाई लिस्ट में। मॉडिफाई लिस्ट में जैसे आप अंदर जाओगे, इधर पे आपको डिस्प्लेसमेंट मैप के जस्ट उसके आसपास में ही vray ई मैश दिखेगा मोड। ठीक है, ये देख सकते हो vray डिस्प्लेसमेंट मोड के जस्ट नीचे है vray ई मैश। ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं। तो क्लिक करने के बाद फिर आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स दिखेगी। इस सेटिंग्स को भी हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या सेटिंग्स है इसमें। और यहाँ पर आप देखोगे कि नीचे की तरफ दिखाया हुआ है ऑब्जेक्ट्स, और जिस पे मैं सेलेक्ट करूँ तो मैंने प्लेन के ऊपर ये vray mesh अप्लाई कर दिया हूँ। और ऑब्जेक्ट बोले तो क्या, यानी कि ये जो ऑब्जेक्ट है उसको आपको इसके अंदर डालना है ऑब्जेक्ट में। ठीक है, इसको मैं डाल देता हूँ पहले एक एक करके सारे सारे ऑब्जेक्ट को क्लिक किया, क्लिक वंस। ठीक है, अब ये मेरा पूरा ऑब्जेक्ट इधर पे अप्लाई हो गया है, असाइन हो गया है। पहले vray ई मैश में जाते हैं तो vray ई मैश में जो सबसे ऊपर टॉप पे आता है बॉक्स का जो क्रॉपिंग साइज यहाँ पर दिख रहा है, तो मैं इसकी साइज़ को मैं बढ़ा दे रहा हूँ। मेरे को पूरा पूरा जितने भी है एलिमेंट्स कंप्लीट मेरे को एलिमेंट्स चाहिए यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे पूरे, तो मेरे को देख सकते हो पूरा मैं एलिमेंट यहाँ से ले रहा हूँ यहाँ पर। अब मैं इसको render करके दिखाता हूँ यहाँ पर। अभी आपको ये प्लेन दिख रहा होगा, राइट, ये प्लेन दिख रहा है, मगर अभी इसके ऊपर ना ये वाले ऑब्जेक्ट के पूरे पूरे इधर पे टाइलिंग बन गई हो, जो वो हम लोग को render में नजर आएगा, हम लोग को व्यू पोर्ट में नजर आने वाला ही नहीं है। आप इसको render में देख सकते हो, और आपको मैं render करके दिखाऊँ इसको तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा, ये देख सकते हो। इधर पे देखो टाइलिंग बन गई है, वो जो ऑब्जेक्ट की इधर पे टाइलिंग हो चुकी है।
अभी मैं इधर पे जो भी करूँगा चेंजेस, उधर मेरे को लाइव दिखेगा आपको यहाँ पर, जो मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी मैं देख सकते हो कि यहाँ पर जो भी मैं मूवमेंट कर रहा हूँ पूरा पूरा लाइव आपको नज़र आ रहा होगा। अब जो देख रहे हो इधर पे जो ये बॉक्स के ऊपर ये अप्लाई है, असाइन है। अब मैं क्या करूँगा, अगर मैं इसके टाइलिंग बॉक्स को मैं चेंजेस करूँगा उसके हिसाब से इसमें क्रॉपिंग भी होना चालू हो जाएगी। मैं इसके टाइलिंग बॉक्स को छोटा कर रहा हूँ, देखो इधर से क्रॉप हो रहा है, साइड से ऐसे क्रॉप हो रहा है, इस साइड से और इस साइड से, दोनों साइड से क्रॉप हो रहा है, ठीक है। तो देख सकते हो इसी तरह से ये क्रॉप होना चालू हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से वो टाइलिंग में भी चेंजेस आ रहे हैं जैसे जैसे क्रॉपिंग हो रही है, देख सकते हो। देखो मैं इधर टाइलिंग को बढ़ा रहा हूँ, देखो गैप भी बन रहे हैं उसमें, जितना बड़ा बॉक्स होगा उतना बड़ा इसमें टाइलिंग बनती जाएगी, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो इसके नीचे है इधर पे, ये भी है टाइलिंग की तरह ही है। ये अभी ये क्या है, इसकी हाइट है, यानी कि अगर मैं इधर पे से आपको दिखाऊँ साइड से, अगर मैं इसकी हाइट को पतला करूँगा तो ये इसके जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो भी पतले होने लग जाएंगे। जैसे कि मैं इसको करता हूँ इसकी हाइट को पतला, इधर से सामने सामने से तो कट गया है, देखो इधर से क्रॉपिंग हो गया, सामने से ऊपर की तरफ से क्रॉपिंग हो गया है। जैसे जैसे मैं इसको कम करते हुए वैसे वैसे उतना वो क्रॉप होते जाएगा, पतला होते जाएगा, क्रॉप हो गया देखो, ठीक है। यानी कि क्रॉपिंग बॉक्स है, यानी कि जितना आपको अपने ऑब्जेक्ट में क्रॉपिंग करना है वो आप क्रॉपिंग कर सकते हो, ठीक है। तो अगर मैं कुछ मैं ज़ीरो कर दिया तो पूरी तरह से गायब, क्योंकि जब पूरी तरह से पतला हो चुका है तो उतना मेरे को नहीं चाहिए, तो मैं सीधा इसको पहले बड़ा कर लेता हूँ। ओके फाइन, तो अभी आप देख सकते हो इस तरीके से नज़र आ रहा है। ओके, टाइलिंग, आपको टाइलिंग कितनी चाहिए, अभी ऐसे क्या है, ऐसे देखते हो ऐसे पाँच है, ऐसे में कितना है, ऐसे में भी पाँच है, ठीक है। अगर मेरे को इसको बढ़ाना है पाँच पाँच से, अगर मेरे को इधर भी करना है दस और इधर भी मैं करूँगा दस, तो दस दस की ऑब्जेक्ट्स क्रिएट हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। इधर पे भी हाइट है, यानी कि आपको हाइट कितना चाहिए, आपके ऑब्जेक्ट का जो थिकनेस है, आप इधर पे ऑब्जेक्ट का थिकनेस भी डिसाइड कर सकते हो, देख सकते हो यहाँ पर ऑब्जेक्ट का थिकनेस इधर काफ़ी ज़्यादा हो गया, यानी कि इसकी हाइट परसेंटेज बढ़ गए हैं यहाँ से। अगर मैं इसकी हाइट परसेंटेज फिर से ज़ीरो कर देता हूँ, इधर पे कर देता हूँ फिर से फिफ्टी परसेंट, तो ये पहले से फिफ्टी परसेंट पतला हो गया, ऊपर की तरफ से दब गया है नीचे की तरफ, ठीक है। तो मैं इसको नॉर्मल जैसा है वैसे रखता हूँ। इधर पे भी देख सकते हो हाइट ऑफसेट, हाइट की ऑफसेट आप बढ़ाना चाहते हो या घटाना चाहते हो, आप इससे भी डिसाइड कर सकते हो। ऐसे जाके मैंने तो इसको कुछ ज़्यादा किया नहीं हूँ, अगर मैं इसको उतने परसेंट से कम करना चाहता हूँ जितना टोटल है उससे थोड़ा और कम करना चाहता, ऑफसेट हिलाना चाहता हूँ तो वो हिला सकता हूँ। बाकी तो मैं अभी इसको वैसा नहीं करूँगा, इसकी तो उतनी ज़रूरत नहीं है यहाँ पर अभी फ़िलहाल। इसको भी जैसा है डिफ़ॉल्ट वैसा रहने देते हैं। इसको भी कितना था फिफ्टी परसेंट, तो इसको वहीं रहने देते हैं, ठीक है। यूज़ मैश यूवीडब्ल्यू मैपिंग, यानी कि जो मैश पे है यूवीडब्ल्यू मैपिंग वो आप इसमें भी यूज़ करोगे, ठीक है। यानी कि जो भी ऑब्जेक्ट के ऊपर यूवीडब्ल्यू मैपिंग करके रखी, हर एक ऑब्जेक्ट के ऊपर वही यूवीडब्ल्यू मैपिंग यूज़ होगी। अगर आपने इस ऑब्जेक्ट के ऊपर यूवीडब्ल्यू मैपिंग जैसी करके रखी होगी वो सबके ऊपर यूवीडब्ल्यू मैप अप्लाई होगा, टेक्सचर अप्लाई नहीं होगा, यूवीडब्ल्यू मैप अप्लाई होगा, ठीक है। यानी कि अगर मैंने इसके यूवीडब्ल्यू मैपिंग अगर इसके ऊपर कोई मैं टेक्सचर दे देता हूँ, वन टेक्सचर लाइक कोई वुडन का दे देता है, नहीं मैंने इसके ऊपर यूवीडब्ल्यू मैपिंग नहीं की है, यूवीडब्ल्यू मैपिंग अप्लाई कर लेता हूँ, यूवीडब्ल्यू मैप कर दिया, ओके बॉक्स कर दिया। अभी आपको इधर पे ज़्यादा कुछ डिटेल में दिख रहा नहीं होगा क्योंकि मैंने अभी इसके टेक्सचर की टाइलिंग काफ़ी ही अच्छे से नज़र नहीं आ रही है, तो इसके टेक्सचर को मैं थोड़ा सा और भी बढ़ा ताकि हमको अच्छे से नज़र आए इसके टेक्सचर्स, ठीक है। अभी इसको जूम करके देखेंगे आपको टेक्सचर कुछ इस तरीके से नज़र आ रहे हैं जैसे है, मगर अब टेक्सचर इन पे अप्लाई है, जब तक मैं इनके ऊपर वही मटेरियल अप्लाई नहीं होता तब तक UV mapping same to same सब में जाएगी नहीं, राइट। अगर मैं यहाँ पर फिर जाता हूँ अपने प्लेन के ऊपर, प्लेन के ऊपर मैं इसको असाइन कर देता हूँ जो भी ये ऑब्जेक्ट्स है इसके ऊपर यही मैप अप्लाई कर देता हूँ, तभी देखो सब ऑब्जेक्ट पे same map same UV mapping apply हो गई होगी। अभी ये मैंने काफ़ी हद तक इसको स्ट्रेची वो सब सारी चीज़ें कर दिया हूँ, इसकी वजह से ये ऐसा हो रहा है। मैं थोड़ा इसको भी जूम करके दिखाता हूँ, देखो सब पे UV mapping same to same वैसी हुई है। अब मैं इसको बंद कर देता हूँ, इसकी यूवी मैपिंग की जो यूज़ मैच वाला है, तो आप देखोगे इसके अंदर की यूवी मैपिंग अभी देखो फ्लैट हो गई है। अभी वैसा यूवी मैपिंग नहीं रहा जैसा था पहले, वैसा नहीं रहा। अभी मैं इसको फिर से मार्क करता हूँ, जैसा मेरे जो मेन के अंदर यूवी मैपिंग की गई वैसी मैपिंग सब में अप्लाई हो गई। यही होता है यूज़ मैपिंग वाला ऑप्शन, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट चलते हैं, अभी नेक्स्ट मतलब जो नीचे की तरफ है, तो अभी इसके अंदर देखते हैं रोटेशन। रोटेशन यहाँ भी देख सकते हो काफ़ी सीधा सीधा ये आ रहा है, जो ये ऑब्जेक्ट आप देख रहे हो कि अभी ये इधर पे जो टाइलिंग बन रही है काफ़ी सीधी सीधी फ्लैट फ्लैट बन रही है। मुझे इसको रोटेट करना था, यानी रोटेशन करना था। अब मैं इसको रोटेट करता हूँ जैसे 45 डिग्री, तो आप देखोगे कि 45 एंगल पे ये मेरा रोटेट हो गया। मगर रोटेट हुआ क्या, रोटेट मेरा जो इधर पे जो बन रहा था ये ऑब्जेक्ट्स वो ये रोटेट होने लग गया पूरा, देखो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको फिर से ज़ीरो करता हूँ, अभी देखो कैसा हो गया, ऐसा प्रॉपर जैसा था नॉर्मल वैसे ही 45 डिग्री किया तो ये इस तरह से रोटेट हो गया। अभी यू बी जो दिख रहे हैं यू एंड वी का ऑफसेट, यानी कि मैं इसको भी अगर वो करना चाहता हूँ, मूव करना चाहता हूँ, यानी कि अपने ऑब्जेक्ट को मूव कराना चाहता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हो टाइलिंग में यहाँ पर यू एंड वी इसकी चेंज हो रही है।
बस शिफ्ट हो रहा है टेक्सचर, यानी कि इसे ऑब्जेक्ट शिफ्ट हो रहे हैं यहाँ से वहाँ, और कुछ नहीं, जैसा नॉर्मल रखते हो वैसे ही रख दोगे तब भी दिक्कत नहीं है। फिर आगे चलते हैं यहाँ पर, और रैंडम ऑफसेट यूवी, तो रैंडम यानी कि जैसा भी रैंडमली इधर पे आगे पीछे कुछ भी इसके अंदर चेंज होगा, ये देख सकते हो यू एन वी में जैसा आपको चेंजेस चाहिए, रैंडमनेस में ऐसा कुछ। फिलहाल तो रैंडमनेस तो हमको चाहिए नहीं, जैसा है वो अच्छा दिख रहा है अभी, ठीक है। अब इधर पे यूज़ रैंडम रोटेट सेटअप, अभी यहाँ पर रैंडम रोटेशन, अच्छा ओके, मैंने इधर पे क्लिक किया तो तब जाके ये नीचे वाला हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने चलो क्लिक किया तो अभी यूज़ कर रहा हूँ, तभी अप्लाई हो रहा है नहीं, तो अभी मैं जैसे ही इसको मार्क करूँगा तब ये अप्लाई होना चालू हो गया। देखो यहाँ पर रैंडमनेस रोटेशन आ गई है। अभी मैं इसको अनचेक किया तो रैंडमनेस रोटेशन अभी गायब हो गई है जो भी यहाँ पर थी, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं इसको जूम करके आपको दिखाता हूँ, इस जगह पे आप देखना है ध्यान से। अभी मैंने इसको अनचेक चेक किया फिर से, देखो रैंडम रोटेशन आ गई है, और यहाँ पर मैं अनचेक कर दिया, गायब हो गए, ठीक है। यानी जो भी मैं इधर वैल्यू दूंगा, जब इसको मार्क करने के बाद अप्लाई करूँगा तब उसके अंदर हम लोग को आउटपुट दिखाई देगा इसके रैंडमनेस रोटेशन पे। यानी कि हम लोग को रैंडमली कोई कोई थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा रोटेट करना है, ऐसा अनइवन एक ही जैसा दिखना नहीं चाहिए, रैंडमनेस दिखनी चाहिए सब सारी चीज़ों में, तो ये हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। अगर नहीं करना है तो छोड़ो। अभी इधर पे क्या है कि एक चीज़ भी बता सकता हूँ। अब देखो ये जो बॉक्स है, जितने बड़े बॉक्स में जैसा ही इसमें दिख रहा है वैसा इधर पे नज़र आ रहा है, राइट। अगर मैं इसकी टाइलिंग के अंदर कुछ चेंजेस करूँ, यानी कि इसकी टाइलिंग में अगर मैं ऐसा कुछ करूँ कि मुझे इसका हाफ एंड पार्ट चाहिए, जैसे कि मैं अगर बताऊं कि ये ऑब्जेक्ट जो है हमारे पास मिला है, जो इसका जो बॉक्सिंग आया, क्रॉप बॉक्सिंग जो हमको मिला है, तो उसको मैं सबसे पहले तो ये कर लेता हूँ, फिट इन ऑब्जेक्ट स्पेस पे क्लिक कर दिया। अब ये परफेक्टली फिट हो गया है प्रॉपर, देखो पूरी तरह से क्रॉपिंग भी प्रॉपर जॉइंट जॉइंट पे एकदम टचअप हो गया फिट करने के बाद में। अभी मैं रैंडमली जो किया था वो प्रॉपरली हुआ नहीं था, उसके अंदर जाके कहीं ना कहीं छूट गया था, गैप रह गया था। अभी देखिए किसी में भी गैप नहीं है, पूरी तरह से जॉइंट्स है, ठीक है, चिपका हुआ है। पहले क्या हुआ था, मैंने काफ़ी हद तक गैप छोड़ दिया था, यानी कि मैंने इसके अंदर छेड़ दिया था बहुत ज़्यादा ही। अगर मैं इस पर चेंजेस करूँगा, समझ लो गलती से आपने भी काम किया तो थोड़ा सा इसके जो क्रॉपिंग में आपने थोड़ा सा इधर उधर खेल लिया है, काफ़ी बढ़ा दिया घटा दिया है, आपको फिट चाहिए फटाक से, तो फिट इन ऑब्जेक्ट स्पेस पे क्लिक करो तो फटाक से वो फिट पे आ जाएगा, ठीक है। हो जाने के बाद फिर आपको अगर मेरे को ये करना है कि ये जो टोटली जो ये दिख रहा है हमें, ठीक है, ये जो बॉक्स दिख रहा है, गिज्मो इसको बोल सकते हो, ये जो गिज्मो दिख रहा है इसको मेरे को थोड़ा सा स्केल छोटा करना है, तो इसको मुझे कैसे करना हो, जैसे कि मेरे को स्केल छोटा है, मेरे को इतना सही चाहिए, अभी मैं इतना सही लेता हूँ, जैसे मैं टॉप से करता हूँ इस तरफ, जैसे देख सकते हो ऐसे ही ये दिख रहा है, ये पूरा कंप्लीट इसका ही रिपीट रिपीट हो रहा है, राइट। अगर मैं इसी को ही इतना बॉक्स कर दूँ, इतना इतना इतना, तो रिपीट होगा, इससे जॉइंट होके, इससे जॉइंट होके, इससे जॉइंट होके रिपीट होगा, तो एक तरह का जाली टाइप का बन जाएगा। एक बार मैं आपको करके दिखाता हूँ, फिर अभी मैं इसको मैनुअली करता हूँ, एक मिनट। ऐसे में मैं रखता हूँ इसको 12 के आसपास और इसको रखता हूँ 17 के आसपास। अभी आप देखोगे इधर पे कैसे जॉइंट्स बन रहे हैं, एक तरह की जाली टाइप का बन गया इधर देख सकते हो, एक तरह रस्से जैसे जॉइंट हो गया सबके सब, एक दूसरे से जॉइंट हो गए इधर पे, देख सकते हो। इस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हो, एक अलग से ऑब्जेक्ट बना सकते हो। अभी ये हम लोग को render में एक, एक तरह का ऑब्जेक्ट नज़र आ रहा है और इधर पे हम लोग को व्यूपोर्ट पे एक तरह का प्लेन नज़र आ रहा है। इससे क्या है कि हमारा जो व्यूपोर्ट है स्मूथ रहेगा। हम लोग को इस तरह की जाली बनानी है render में, सिर्फ हम लोग को मेन मतलब किस में है, render में। render में हमारा जाली दिखे वो बेस्ट है, क्योंकि हम लोग को render आउटपुट ही हमारे पास आना चाहिए। बाकी अब व्यूपोर्ट पे क्या बना रहे हो उससे कोई मतलब नहीं है। व्यूपोर्ट पे जो भी हम लोग सेटिंग कर रहे हैं हम लोग को render में आउटपुट आना चाहिए जैसा हम लोग को चाहिए। इस तरह का जाली चाहिए तो हमको यहाँ पर बन के आ जा रही है। तो ये सही चीज़ है। इस तरह से आप एक एक पैटर्न आप क्रिएट कर सकते हो, इस तरह का ऑब्जेक्ट बना के कुछ ना कुछ ऐसे रिपीटेबल ऑब्जेक्ट क्रिएट करके इस तरह के डिज़ाइन को क्रिएट कर सकते हो ई मैश के ज़रिए, ठीक है। तो अभी मैं इसके अंदर और भी मटेरियल्स अप्लाई कर, अभी जो वुडन दिख रहा है तो काफ़ी अजीब दिख रहा है, तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा मेटल वाला लुक दे देता हूँ एंड असाइन करता हूँ। तो देख सकते हो इधर पे एक तरह से मेटल जैसा लुक आ गया है और ये इस तरीके से नज़र आ रहा है। इसको मैं अभी फाइनल आउटपुट निकाल के दिखाता हूँ, फाइनल render करके दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से नज़र आ रहा है। ओ वाह, इस तरीके की जाली आप बना सकते हो इस ई मैश के ज़रिए। तो फिर बस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अगर आप इस वीडियो पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम। pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।